हेलो एवरीवन, मैं आज आपको बताने वाला हूँ मारुति सुजुकी की जो 2024 की Alto K10 है, टॉप मॉडल VXI plus, उसमें आपको क्या-क्या मिलता है आ, सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा डिटेल में, तो वीडियो में बने रहना। सबसे पहले करते हैं शुरुआत चाबी से। तो कुछ इस तरीके की चाबी मिलती है, यहाँ पे ये कवर डाला हुआ है इसके ऊपर, चाबी के ऊपर। तो यहाँ पे दो ही बटन मिलते हैं, लॉक एंड अनलॉक का, ये लॉक एंड अनलॉक। और पिछली साइड पे सुजुकी का लोगो मिलता है। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे कीज़ मिलती हैं और फ्रंट लुक आपके सामने है। तो सुबह सुबह का टाइम है और इस पे गाड़ी पे थोड़ी सी ड्यू है, तो आपको थोड़ा सा ब्लरी ब्लरी से इसकी हेडलाइट्स वगैरह दिख रही होंगी। बाकी हैं ये बिल्कुल साफ नई गाड़ी है, आपके सामने टेम्परेरी नंबर। और कुछ ये है इसका फ्रंट लुक। यहाँ पे सुजुकी का लोगो मिल जाता है। ये काफ़ी बड़ी यहाँ पे एयर के लिए डैम बना हुआ है। यहाँ पे जो ग्रिल है काफ़ी बड़ी दी गई है। यहाँ आपके सामने पूरा रेडिएटर सामने दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे फॉग लैंप वगैरह का ऑप्शन अभी मारुति बंद करती जा रही है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको एक हेडलाइट मिलेगी और जो आपकी इंडिकेटर्स है वो भी बल्ब आते हैं यहाँ पे। और कुछ इस तरीके का यहाँ पे साइड लुक है इस गाड़ी का। यहाँ पे जो टायर्स आते हैं इसमें, ये आते हैं नॉर्मल रिम, प्लस आपके पास यहाँ पे कवर मिल जाता है। और साइज़ की बात करूँ तो साइज़ है टायर का 145 80 R13, तो 13 इंच के यहाँ पे टायर्स हैं। गाड़ी के प्राइस की बात करेंगे बाद में। यहाँ पे और साइड पे आ जाते हैं तो आपको इंडिकेटर जो है यहाँ पे फेंडर पे मिलता है, ORVM पे नहीं मिलता। और ORVM जो है ब्लैक कलर का है, बॉडी कलर नहीं है यहाँ पे। और ये आपको जो क्रोम की स्ट्रिप्स दिख रही हैं ये एक्सेसरी का पार्ट होगा। और ये रेन वाइजर भी। अभी पीछे की तरफ को चले तो कुछ इस तरीके की लुक्स मिलती हैं इस गाड़ी में। यहाँ पे आपको Alto K10 की बैजिंग मिल जाती है, यहाँ सुजुकी की बैजिंग, कुछ इस तरीके की टेल लाइट मिलती है। यहाँ पे टेल लाइट में एक चीज़ आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे जो इस साइड वाली जो टेल लाइट है ना, इसमें आपको रिवर्स का जो बल्ब जो है नहीं मिलता। यहाँ पे आपको इंडिकेटर का बल्ब मिलता है, ब्रेक लाइट का बल्ब मिलता है। और इस साइड पे आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे आपको रिवर्स का जो है वो बल्ब अंदर दिखाई दे रहा होगा। तो आजकल मारुति ने क्या कर दिया है कि सिंगल रिवर्स लाइट देना शुरू कर दिया है, तो थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग लग रही है। और नीचे आपको एग्जॉस्ट की टिप मिलेगी जो कि एक्सेसरी का पार्ट लगवाया गया है, तो इस तरीके से बाहर को नहीं दिखती है। और यहाँ पे आप चाबी लगा के बूट जो ओपन कर सकते हैं या फिर अंदर ड्राइवर से ऑपरेट कर सकते हैं, ड्राइवर सीट से। बाकी यहाँ पे आपको हाई स्टॉप लैंप भी मिल जाता है। और सबसे पहले बात कर लेते हैं इसी के बूट स्पेस की। तो कुछ इतना बूट स्पेस मिलता है यहाँ पे, आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि यहाँ पे एक बैग पड़ा हुआ है, एक हेलमेट पड़ा है फुल साइज़। तो फुल साइज़ हेलमेट के बाद भी यहाँ पे आप देखो कितनी स्पेस है। तो ये बैग को अब मैंने लंबी साइड को रखा है, उसके बाद आपको थोड़ा अंदाज़ा लग रहा होगा काफ़ी स्पेस है, मतलब जितनी छोटी ये गाड़ी दिखती है बाहर से उस हिसाब से स्पेस वगैरह जो है बूट में काफ़ी अच्छी खासी दी गई है यहाँ पे। और यहाँ से ये कुछ ऐसा लुक है इसका इंटीरियर का अंदर जाने से पहले। अभी चलते हैं रियर सीट पे। रियर सीट इसको अनलॉक कर लेते हैं सबसे पहले। और यहाँ पे आपको जो रियर डोर जो है कुछ इस तरीके का मिलता है। यहाँ पे बोतल होल्डर वगैरह नहीं है। यहाँ पे आप छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। वैसे तो ये दरवाज़ा बंद करने के लिए होते हैं। और जो विंडोज़ है पीछे की वो मैनुअली ऑपरेट होती हैं। तो ये जो आपको ये हैंडल दिख रहा है ये सिर्फ टॉप मॉडल इसी मॉडल में आपको मिलता है, बाकी नीचे वाले मॉडल में ब्लैक कलर का ये मिलता है। और यहाँ पे आपको नीचे वाली साइड पे आपको स्पीकर के लिए स्पेस और स्पीकर वगैरह मिल जाता है। और ये कुछ अंदर का व्यू यहाँ पे आप देखोगे तो रियर सीट बेल्ट्स भी अब ऑल्टो वगैरह में तीनों के लिए आ गई हैं, लेकिन जो सेंटर वाला पैसेंजर उसके लिए सिर्फ लैप बेल्ट है। और जो सीट है काफ़ी सीधी है, तो जो कर्व्ड सीट्स होती है ना उस पर बैठने में तीन आदमी को बैठने में फिर भी मुश्किल होती है मेरे हिसाब से। ये सीधी सीधी सी सीटें होती है ना, इस पे तीन आदमी ज़्यादा इजीली बैठ सकते हैं। और स्पेस की बात करूं तो मेरी हाइट जैसे कम है, पाँच फुट चार इंच, तो मेरे लिए तो बहुत इनफ स्पेस है। बाकी जो लंबे होंगे उनके लिए थोड़ी सी, क्योंकि गाड़ी छोटी है, व्हील बेस छोटा है, तो जो लंबे लोग हैं उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी यहाँ पीछे वाली साइड पे आपको ये छोटा सा एक कप होल्डर या बोतल होल्डर कह सकते हैं मिलता है। और ऊपर वाली साइड पे आपको यहाँ पे ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं तीन जगह पे, ड्राइवर साइड पे नहीं मिलता, ऑब्वियसली ड्राइव करना होता है ड्राइवर ने। बाकी ये फ्रंट लुक। अभी चलते हैं आगे वाली सीट पे। बाकी ये फुटमैट आपको दिख रहे होंगे, ये जो है ये एक्सेसरी का पार्ट है जो कि कंपनी के अंदर से लगवाई गई है, इसीलिए यहाँ पे आपको ऑल्टो k10 की बैजिंग वगैरह मिल जाती है। और ये है ड्राइवर डोर का लुक अंदर से। यहाँ पे आपको एक बोतल होल्डर भी मिल जाता है जो कि वन लीटर की बोतल इजीली यहाँ पे होल्ड कर सकता है। और यहाँ पे साथ में आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह या और छोटा मोटा सामान भी रख सकते हैं। साथ में ये स्पीकर के लिए जगह। तो ये थी कुछ ड्राइवर डोर की लुक और ये है ड्राइवर सीट की लुक। यहाँ पे आपको सीट को रिक्लाइन करने की ऑप्शन मिल जाती है। हाइट एडजस्टमेंट जो है यहाँ पे alto k10 में नहीं मिलती है आपको। और जो यहाँ पे हेडरेस्ट है वो भी फिक्स टाइप आते हैं। और नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे आपको डेड पेडल नहीं मिलता है।
और अंदर बैठ के तो कुछ ऐसी लुक आती है यहाँ पे ड्राइवर सीट से आपके सामने है। मैं आपको पीओवी करके दिखा रहा हूँ। यहाँ से आपको रियर व्यू की लुक दोनों साइड के, और ये है आपका स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पे आपको बटन्स मिल जाते हैं यहाँ पे ऑपरेट करने के लिए टच स्क्रीन को, जो कि सेवन इंच की आई I guess, अगर मैं गलत होऊंगा तो यहाँ पे ऊपर स्क्रीन पे आ रहा होगा। बाकी यहाँ पे आपको कॉल उठाने के, बंद करने के, आवाज़ कम ज़्यादा करने के बटन्स वगैरह मिल जाते हैं। और यहाँ पे S R S air bags भी आपको लोगो मिल रहा होगा, तो एयर बैग्स भी आते हैं यहाँ पे दो, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे आपको ये बैजिंग मिल रही होगी। और इसमें जो एयर वेंट्स हैं ये आपके सामने यहाँ पे साइड वाले जो हैं ये सर्कुलर है, और जो सेंटर वाले हैं ये कुछ अलग सा ही डिज़ाइन है, मतलब ना रेक्टेंगल है ना सर्कल है, तो ये मिक्सचर सा है। और जो ओ आर वी एम है ये ऑपरेट करने के लिए यहाँ पे आपको मैनुअली ये स्टिक मिलती है, तो ये इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। और नीचे की साइड पे यहाँ पे आपको मैं दिखाऊं तो यहाँ पे आपको ये बटन मिल रहा है जो कि लाइट की हाइट एडजस्ट करने के लिए है। बाकी ऊपर वाली साइड यहाँ पे कुछ कुछ भी नहीं है, डमी बटन हैं, तो यहाँ पे कुछ आप इन केस फ्यूचर में एक्सेसरी लगाते हो लाइट्स वगैरह की, वहाँ यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो उसके बटन्स। एंड ऊपर वाली साइड पे देखें तो यहाँ पे आपको लाइट मिल जाती है। ये I R V M है, लेकिन ये एडजस्टमेंट वाला नहीं है, ये बस बिल्कुल ही बेसिक सा है। और इस साइड पे सनवाइज़र, इस पे मिरर वगैरह नहीं है, और इस साइड पे भी कोई मिरर वगैरह नहीं है। और अभी देख लेते हैं सेंटर कंसोल में आपको क्या क्या मिलता है। ऊपर एसी के वेंट्स हैं, नीचे आपको ये स्क्रीन मैंने जैसे कि आपको दिखाई दी, अभी चालू करके भी इसको दिखा देता हूँ मैं आपको।
मजबूती जिंदल पैंथर, सच्चे सरिये की पहचान, पैंथर का निशान।
तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे आपको स्क्रीन मिलती है, मारुति की जेन्युइन जो स्क्रीन आती है ओरिजिनल वही है। तो जो मारुति की गाड़ी है जो जिन्होंने देखी हुई है उनको तो पता होगा इसमें क्या क्या फीचर्स आते हैं। बाकी फीचर्स के लिए अलग वीडियो बना देंगे अगर आपको चाहिए होगी। और यहाँ पे ये आपको बटन दिख रहे होंगे, ये कुछ नए तरीके के बटन दिख रहे होंगे, ये तो चलो आपको पता होगा, ये है हैजार्ड लैंप का बटन। लेकिन ये साथ में जो बटन है ये है जो इनकी विंडोज़ हैं इनको ऑपरेट करने के लिए, खोलने और बंद करने के लिए। तो ये इस साइड वाला बटन जो है ये पैसेंजर साइड की विंडो ऑपरेट करने के लिए, और राइट साइड का जो बटन है ये ड्राइवर साइड की जो विंडो है ये ऑपरेट करने के लिए। तो यहाँ से जो बटन नॉर्मली जो नॉर्मली गाड़ियों में यहाँ पे बटन आते हैं वो बिल्कुल यहाँ पे इसके डैशबोर्ड के ऊपर आ रहे हैं, ताकि ड्राइवर के साथ साथ पैसेंजर भी सेम बटन से ऑपरेट कर सके। तो एक ही बटन यहाँ पे देना पड़ा, तो कॉस्ट कटिंग यहाँ पे हो गई है। बाकी यहाँ पे एसी आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी पावरफुल है। छोटी सी गाड़ी होने के बाद भी यहाँ पे एसी बहुत पावरफुल है। अभी सर्दियाँ हैं लेकिन फिर भी आपको पावर तो पता लग ही जाती है एसी की। नीचे आपको यहाँ पे बारह वोल्ट के चार्जिंग का पोर्ट मिलता है और साथ में यहाँ पे यूएसबी और ऑक्स के लिए भी पोर्ट मिल जाता है। नीचे यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाती है जहाँ पे आप अपना मोबाइल वगैरह या कुछ और भी रख सकते हैं। बोतल होल्डर मिल जाते हैं दो, और पीछे यहाँ पे आपको ये गियर लीवर कुछ इस तरीके का मिलता है और ये हैंड ब्रेक आपको ऐसी मिलती है। यहाँ पे आर्म रेस्ट वगैरह कुछ नहीं मिलती। बाकी मीटर की लुक मैं आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरीके की मिलती है। ये आपको यहाँ पे डिजिटल मीटर मिलता है जहाँ पे आपको स्पीड काफ़ी बड़ी बड़ी दिखाई देती है और फ्यूल इंडिकेशन भी और, और भी आपको लाइट्स वगैरह यहाँ पे जो भी होती हैं मिल जाती हैं। आरपीएम मीटर जो है इस गाड़ी में नहीं मिलता, जैसे मैं अभी रेस दे रहा हूँ तो आरपीएम मीटर नहीं मिलता इसमें। बात करें इस गाड़ी के प्राइस की तो एक्स शोरूम जो प्राइस है ये टॉप मॉडल की आपको पड़ जाती है पाँच लाख पैंतीस हज़ार रुपये। तो पाँच लाख पैंतीस हज़ार में आपको एक्स शोरूम मिल पड़ती है, मतलब आरटीओ वगैरह का खर्चा जो है वो अलग से पड़ेगा। तो ऑन रोड आते आते जो है इसका रेट और बढ़ जाता है, जो कि स्टेट टू स्टेट वेरी कर सकता है। तो आपको पाँच लाख पैंतीस हज़ार एक्स शोरूम में ये गाड़ी कैसी लगी है मेरे को COMMENT करके बताना, और भी कोई आपके जो ओपिनियंस वगैरह आप मेरे को COMMENT करके बता सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।